जय हिंद साथियों, नमस्कार। Welcome to AJ smart classes. कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? तो साथियों, आज हम बात करेंगे राजस्थान बोर्ड यानी RBSE बोर्ड कक्षा 11 इतिहास के सिलेबस की। यानी साथियों, जो राजस्थान बोर्ड में सिलेबस लागू था NCERT का पहले 100 परसेंट था, यानी कि पहले पूरा का पूरा सिलेबस पढ़ा जाता था, लेकिन अब की बार इसमें 30 परसेंट की कमी करके ओनली फॉर 70 परसेंट सिलेबस हमें इस बार पढ़ना है। तो आपके काफ़ी चैप्टर हट चुके हैं और 2023-24 के सिलेबस की आज हम बात करेंगे एकदम ओरिजिनल न्यू बुक की, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। सन यहाँ पे लिखा है दो हज़ार तेईस चौबीस। और न्यू बुक आप अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कौन-कौन से चैप्टर इस बार हट चुके हैं, कौन से पढ़ने हैं, सारी जानकारी मिलेगी। बस वीडियो पर अंत तक बने रहे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, कक्षा 11 में आपको इतिहास की ओनली फॉर एक बुक देखने को मिलेगी, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इस प्रकार की रहेगी, विश्व इतिहास के कुछ विषय। फिर जैसे ही आप इसमें नीचे आएंगे तो यहाँ पर मैंने आपको सन तो दिखाई दिया है कि 2023-24 के लिए एकदम ओरिजिनल न्यू बुक है। फिर आप इसमें नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको लिस्ट शो कर देगा कि आपके कौन-कौन से चैप्टर इस बार रहने वाले हैं। तो मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि आपके टोटल कितने चैप्टर इस बार रहेंगे। तो साथियों, आपको यहाँ पर अनुभाग करके यानी छोटे भाग करके चैप्टर दिए जाएंगे। तो आप यहाँ पर देखिए, आपको चैप्टर को विषय लिखा है, विषय एक यानी पहला चैप्टर आपको देखने को मिलेगा लेखन कला और शहरी जीवन। फिर आपको यहाँ पर सेकंड चैप्टर देखने को मिलेगा तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। थर्ड चैप्टर है यायावर साम्राज्य। फोर्थ चैप्टर आपको मिलेगा तीन वर्ग, कौन सा साथियों, तीन वर्ग। फिर आपको यहाँ पर फाइव नंबर का चैप्टर मिलेगा बदलती हुई सांस्कृतिक परंपराएं। आपको सिक्स चैप्टर मिलेगा मूल निवासियों का विस्थापन। सेवन चैप्टर रहेगा आधुनिकीकरण के रास्ते। इस प्रकार टोटल आपको सेवन चैप्टर देखने को मिलेगा आपकी इतिहास की न्यू बुक में। पिछले साल साथियों इलेवन चैप्टर थे, तो आपके लगभग चार चैप्टर तो डायरेक्ट ही हटा दिए गए हैं और भी कुछ पॉइंट आपको पाठों में से हटे हुए मिलेंगे, जो भी आपको पीडीएफ में देखने को मिल जाएगा। अब बात करें कि सन 2023-24 की ओरिजिनल न्यू बुक आप अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो स्क्रीन पे आपको एक थंबनेल दिखाई दे रहा होगा। इस प्रकार के थंबनेल का वीडियो मैंने बना दिया है, इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, अभी जाके वीडियो देख लीजिए और अच्छे तरीके से न्यू बुक डाउनलोड करना सीख लीजिए। फिर भी किसी कारणवश आपसे न्यू बुक डाउनलोड नहीं होती तो उसका भी समाधान है साथियों, डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक मिलेगी, व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाइए, आपको मेरे द्वारा न्यू बुक का पीडीएफ दे दिया जाएगा, तो आप वहां से पढ़ लीजिएगा। ठीक है साथियों, ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आगे भी ऐसे ही वीडियो मिलते रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।